स्टूडेंट्स, अब हम आ गए हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। तो यहाँ ये कह रहा है कि अर्थ साइंटिस्ट मतलब वो साइंटिस्ट जो अर्थ के बारे में पता लगाते हैं, उन्होंने अर्थ की फ़िज़िकल फीचर्स की फॉर्मेशन के बारे में पता लगाने की कोशिश की है कुछ थ्योरी और एविडेंस की हेल्प से। ऐसी ही एक थ्योरी है जिसका नाम है थ्योरी ऑफ प्लेट टेक्टोनिक्स। क्या नाम है ये देखिए, थ्योरी ऑफ प्लेट टेक्टोनिक्स। इसके अकॉर्डिंग, मतलब कि इस थ्योरी के अनुसार, the crust of the earth मतलब पृथ्वी की ऊपरी परत जिसे हम क्रस्ट कहते हैं, वो seven major and some minor plates से मिलकर बनी है। और इन प्लेट्स की मूवमेंट के कारण, मतलब कि इन प्लेट्स में अर्थ के अंदर जो सेवन मेजर प्लेट्स हैं उनमें जो मूवमेंट होती है, जो हलचल होती है, उन्हीं के कारण प्लेटों के अंदर और ऊपर की ओर जो रॉक्स हैं उन पर क्या बनता है, उन पर प्रेशर बनता है, मतलब दबाव बनता है, जिसके रिजल्ट से folding, faulting and volcanic activities होती है। मतलब कि प्लेट्स में प्रेशर बनने से ज्वालामुखी आते हैं, अर्थक्वेक आते हैं, जिससे कि अर्थ की लैंडफॉर्म्स बनते हैं। इन प्लेट्स की मूवमेंट को थ्री टाइप से क्लासीफाई किया गया है, जो नीचे पिक्चर में दिखाया गया है। तो हम यहाँ देखते हैं। अब ये जो थ्री टाइप्स की मूवमेंट्स हैं वो ये है। नंबर वन, ये देखिए कन्वर्जेंट बाउंड्री। अब इसमें क्या है, इसमें देखिए ये प्लेट नंबर वन, ये प्लेट नंबर टू। अब ये एरो देखिए, ये वाली एरो इधर है, इस इसकी साइड आ रही है, और ये वाली एरो इसकी साइड आ रही है। मतलब प्लेट्स के अंदर जब मूवमेंट होगी तो ये हिस्सा इधर की जा, साइड जा रहा है, ये इस इस साइड जा रहा है, तो इसमें इसमें क्या हो सकता है कि इसमें हो सकता है एक हिस्सा दूसरे हिस्से के नीचे चला जाए, नीचे की ओर धंस जाए और दूसरा हिस्सा ऊपर उठ जाए। तो इससे भी एक क्या बनेगी, शेप बनेगी अर्थ की। सेकंड मूवमेंट ये है डाइवर्जेंट बाउंड्री। अब डाइवर्जेंट मतलब ये देखिए कि ये पहले तो एक साथ थी बीच से, लेकिन अब ये नीचे के जो प्रेशर और प्लेट्स की मूवमेंट की वजह से जो इनके अंदर जो हलचल हुई उसकी वजह से ये इधर जा रही है और ये इधर जा रही है, यानी दोनों एक दूसरे से क्या हो रही है, अलग हो रही है। And third is transform boundary. अब ट्रांसफॉर्म बाउंड्री बाउंड्री में ये ना ही तो ये एक दूसरे के साइड सामने एक दूसरे की तरफ आ रही है, ना ही ये एक दूसरे से दूर जा रही है, ये एक दूसरे के अपोजिट चल रही है। जैसे कि ये देखो, ये नीचे की साइड आ रही है और ये ऊपर की साइड।
इस तरीके से। तो ऐसे तो इन्हीं प्लेट्स की मूवमेंट्स की वजह से जो शेप आएगी ऊपर अर्थ की, वहीं पर जैसे कहीं पर माउंटेन्स बन गए, जो हिस्सा ज़्यादा ऊंचा उठ गया उधर माउंटेन्स बन गए, जो हिस्सा नीचे धंस गया या नीचे रह गया वहाँ वैलीज बन गई, या जो हिस्सा एक दूसरे के अपोजिट गया वो प्लेन एरिया बन गया। ऐसे ही एट लास्ट स्टूडेंट्स इन प्लेट्स की मूवमेंट्स के कारण ही एक देश की पोजीशन और साइज बनता है, जिसमें लाखों वर्ष लग जाते हैं। इंडिया में बनी हुई डिफरेंट लैंडफॉर्म्स भी इन्हीं प्लेट्स की मूवमेंट के कारण ही बनी है। तो स्टूडेंट्स, अब आपने ये प्लेट्स का डायग्राम अपने नोटबुक में बनाना है और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को लर्न करना है। ओके।